अच्छा भाई, आज की जो क्लास है आप लोगों की, उसमें हम लोगों ने जो चीज़ कवर करनी है वो है आप लोगों का efficient bubble sort. Efficient bubble sort के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं उन सब चीज़ों को देखेंगे। देखो कल हम लोगों ने देखा था कि भाई जब आपका एरे सॉर्ट भी हो गया था ना, उसके बाद भी आपका लूप जो है वो फालतू में चल रहा था। क्यों? क्योंकि फॉर लूप की लॉजिक ही यही होती है कि आप उसको फिक्स नहीं कर सकते। सही है। आ, अभी बात करते हैं तुम लोगों के जो क्वेरीज हैं वो सब देखते हैं। अभी पहले फुल फोकस कॉन्सेप्ट पे। सही है। तो आज जो हम लोगों ने जो चीज़ करनी है वो है आप लोगों का एफिशिएंट बबल सॉर्ट। अच्छा लास्ट टाइम हम लोगों ने कुछ चीज़ें देखी थी, ज़रा मैं इस एरे को अपने पास यहाँ पे रखते हैं और इसको देखते हैं ज़रा गौर से। अच्छा सब मुझे थोड़ा सा मेरे साथ फोकस करो। जब हम लोग कुछ चीज़ों को मुझे गौर से देखना, सही है। अगर मैं कहता हूँ कि जब इनर लूप कंप्लीट होते थे, जब नाइन टाइम्स हम लोगों ने कल देखा था ना कि कल nine times inner loop complete होते थे और एक आउटर लूप कंप्लीट होता था, तो क्या मैं कह सकता हूँ कि लास्ट वाला एलिमेंट जो होता है वो मेरा करेक्टली सॉर्टेड हो जाता है? यस या नो, चैट पे एक्टिव हो मेरे साथ। अब इसका एफिशिएंट वर्जन बनाना है हमने, तो बहुत गौर से सारी चीज़ों को देखनी है आप लोगों ने। सही है। क्या मैं ये कह सकता हूँ कि भाई जब मेरा एक नाइन, अच्छा वो मैं कर दूंगा दाऊद, अभी फिलहाल फुल फोकस यहाँ पे। जब मैं कहता हूँ जब मेरे इनर लूप्स जो हैं वो कंप्लीट हो जाते हैं, जल्द बात करेंगे, अभी सब आहिस्ता आहिस्ता बात करेंगे, अभी फिलहाल फुल फोकस चाहिए, कॉन्सेप्ट बिल्डअप होने दो। वालेकुम अस्सलाम मोहम्मद अली। चलो, जब मैं कहता हूँ कि भाई मेरे जब इनर लूप जब कंप्लीट हो जाते हैं नाइन टाइम्स और एक आउटर लूप कंप्लीट हो जाता है, तो हम लोगों का लास्ट एलिमेंट जो है वो सॉर्ट हो जाता है। अब मैं फिर उसके बाद दूसरा आउटर लूप चल रहा है और फिर से नाइन टाइम्स इनर लूप चलेगा, तो क्या मैं कह सकता हूँ कि मेरे लास्ट टू एलिमेंट्स जो हैं वो सॉर्ट हो चुके हैं? बेहतरीन, वो करेक्ट पोजीशन पे पहुंच चुके हैं। अच्छा, अब हम जब स्वैपिंग की बात करते हैं, अब जब हम स्वैपिंग की बात करते हैं, इमेजिन करो मेरे साथ ये लास्ट वाला एलिमेंट जो है वो सही जगह पे पहुंच चुका है, क्या मुझे ये वाला स्वैप करवाने की जरूरत पड़ेगी? सोचना गौर से, गौर से सोचना। जब मुझे पता चल गया कि मेरा एक आउटर लूप जब कंप्लीट हो गया है तो मेरा लास्ट वाला एलिमेंट जब वो करेक्ट पोजीशन पे पहुंच जाता था, तो क्या मुझे ये वाला स्वैप करवाने की जरूरत है? जवाब है नहीं। अब सपोज करो दो आउटर लूप हो चुके हैं, सही है, दो आउटर लूप्स हो चुके हैं और nine nine eighteen times inner loop चल चुका है, तो क्या दो करेक्ट पोजीशन में पहुंच चुके हैं? यस या नो? क्या मुझे ये वाला स्वैप करवाने की जरूरत है? क्या मुझे ये वाला स्वैप करवाने की जरूरत है? ये दो स्वैप्स करवाने की जरूरत है? नहीं। क्यों? क्योंकि वो करेक्ट पोजीशन पर ऑलरेडी पहुंच चुके हैं। सही है। अब उसके बाद सपोज करो तीन आउटर लूप जो हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं और नाइन और नाइन और नाइन, तीन दफ़ा आपके इनर लूप जो हैं वो चल चुके हैं, तो क्या मुझे ये स्वैप करवाने की जरूरत है? यस या नो?
नहीं, ज़रूरत ही नहीं है भाई मुझे। दाऊद क्यों ज़रूरत होगी मुझे? ये वाले स्वैप मुझे करवाने की ज़रूरत है ही नहीं। क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी सॉर्टेड है राइट? तो अब होगा क्या, ये हो क्या रहा है भाई, मुझे अपने स्वैप्स को जो वैल्यूज़ हैं उनको कम करना है। ऐसे ही कुछ महसूस हो रहा है कि मेरी जो नंबर ऑफ स्वैप्स हैं, हाँ बेटा देखो दाऊद, देखो जब ये वाला, अभी बताओ कितने स्वैप्स होंगे, अभी एक भी एलिमेंट सॉर्टेड नहीं है, कितने स्वैप्स होंगे? सब चैट पे जवाब दे मुझे, सुकून से जवाब दो, कितने स्वैप्स होंगे? नाइन स्वैप्स होंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नाइन स्वैप्स हो रहे हैं। इसमें किसी को कोई मसला? इसमें किसी को कोई मसला? मोहम्मद अली तुम्हें कोई इशू इसमें? नाइन स्वैप्स हो रहे हैं, सही है। इनर लूप नाइन टाइम्स चलता है तो नाइन स्वैप्स हो रहे होते हैं। अच्छा, जब मैं बोलूंगा कि भाई अभी फिलहाल एक एलिमेंट सॉर्ट हो चुका है तो कितने स्वैप्स होने चाहिए? रुकैया, एफिशिएंट करना होता है। अभी इसका जवाब दो सर मुझे, एक एलिमेंट सॉर्ट हो चुका है, अब कितने स्वैप्स होने चाहिए? एक कम हो जाना चाहिए, राइट? ये वाला कम हो जाना चाहिए, तो कितने स्वैप्स हो गए? एट हो गए। अब इस ऑर्डर को सबने देखना है, पहले नाइन फिर एट, एक और सॉर्ट हो गया भाई, दो सॉर्ट हो गए, दो आउटर लूप कंप्लीट हो गए, तो अब कितने स्वैप्स होने चाहिए? सेवन हो गए। अब ये तीन हो गए भाई, तीन हो गए, इसका मतलब क्या है कि अब सिक्स हो गए, फिर फाइव, फिर फोर, फिर थ्री, फिर टू, इस तरीके से आप लोगों की वैल्यूज जो है वो माइनस वन। ये कोई डिक्रीमेंट का कॉन्सेप्ट दिख रहा है सबको? डिक्रीमेंट का सबको कॉन्सेप्ट दिख रहा है इसके अंदर? गौर से देखो, पहले नाइन था, nine minus one eight, eight minus one seven, seven minus six, seven minus one six, six minus one five, five minus one four, four minus one three, three minus one two, two minus one, count plus count minus one, ये क्या होता है यार? Count is equal to count minus one, हाँ वो कह सकते हैं, सही है। तो अब अगर मैं कहूँ कि मैं इसको एक नाम दे देता हूँ, मैं इसको एक नाम दे देता हूँ इसकी वैल्यू को, कि जो नंबर ऑफ स्वैप्स थे ना, मैं एक फॉर लूप ऐसे लगाऊंगा। इनर लूप अभी हमारा कैसे लगता है, मैं यहाँ पे इनर लूप इस तरीके से लगाता हूँ, for index is equal to, जो मेरा इनर लूप होता है वो कुछ इस तरीके का होता है, for J, sorry my bad, for J is equal to one two nine, ऐसे ही होता था, ऐसे ही होता था, यस या नो? बट what if हमको बताया ही नहीं कितने इंडेक्स है, बताते हैं, हमेशा बताएंगे, उसकी टेंशन नहीं। इनर लूप कुछ ऐसे ही दिखेगा, यस या नो? इनर लूप जो था वो इसी तरीके से दिख रहा था हम लोगों को। अच्छा, अब अगर मैं तुम लोगों से कहता हूँ कि ये नाइन की वैल्यू जब एक इनर लूप कंप्लीट हो गया तो ये एट हो जानी चाहिए, ऐसे ही है? ये चीज़ समझ आई? ये चीज़ समझ आई सबको? मोहम्मद अली, जब एक inner loop complete, outer loop एक इनर कंप्लीट हो गया, एक करेक्ट पोजीशन पे पहुंच चुका है, तो अब मुझे नाइन स्वैप्स करवाने की जरूरत ही नहीं है। मुझे कितने स्वैप्स की जरूरत है? आठ की जरूरत है। मोहम्मद अली क्लियर हो गया, बेहतरीन। और जब एक और वैल्यू सही जगह पे पहुंच गई है तो क्या ये सेवन हो जाना चाहिए? यस या नो? फिर क्या ये सिक्स हो जाना चाहिए? अच्छा, क्या इसकी वैल्यूज चेंज हो रही हैं?
इसकी वैल्यूज चेंज हो रही हैं। तो अब इसका क्या क्राइटेरिया हो सकता है? इसको हम लोग अगर यहाँ पे एक ऐसी वैल्यू रख दें वेरिएबल बाउंड्री के नाम से, सही है? मैंने क्या किया, for J is equals to one to boundary, सही है? और हम लोगों ने क्या किया, बाउंड्री की वैल्यू को इनिशियलाइज करवा दिया। मैंने बोला boundary is equal to, boundary is equal to nine, सही है? Boundary is equal to nine for J is equal to one to boundary. ये सब, ये सब सेट करने के बाद जैसे ही मेरा आउटर लूप कंप्लीट होगा ना, जैसे ही मेरा आउटर लूप कंप्लीट होगा, आउटर लूप एक कंप्लीट हो गया, मैंने बोला boundary is equals to boundary minus one, boundary is equals to boundary minus one. तो जैसे ही आउटर लूप कंप्लीट होगा बाउंड्री की वैल्यू एक कम हो जाएगी। तो नाइन थी, फिर एट, फिर सिक्स, नाइन होगी, फिर एट होगी, फिर सेवन होगी, इस तरीके से कम होती चली जाएगी। कोई मसला बाउंड्री के कॉन्सेप्ट में किसी को कोई इशू? ये एक स्टेप है एफिशिएंट करने का, थोड़ा सा हमने एफिशिएंट बनाया इसको, अभी कंप्लीटली एफिशिएंट नहीं हुआ ये। बाउंड्री के कॉन्सेप्ट में किसी को भी कोई इश्यू है तो अभी डिस्कस कर लो, कोडिंग के वक्त फिर पूछोगे तुम लोग। Sir after one complete inner loop, after one complete outer loop या nine complete inner loops, inner loop सारे कंप्लीट हो जाए ना नाइन टाइम्स, फिर माइनस वन, तो फॉर के लूप से जा बाहर निकल के फिर तुमने माइनस वन करवाना होगा। सर बाउंड्री की जगह J minus nine, sir boundary की जगह जे माइनस नाइन लिखते हैं सीधा सीधा आफ्टर इनिशियलाइजिंग। नहीं नहीं नहीं, देखो देखो इसमें हम लोग माइनस वन समझ नहीं आया, चलो देखो देखो भाई हो क्या रहा था, हो क्या रहा था, पहले नाइन थी, फिर एट हो जानी चाहिए, फिर सेवन हो जानी चाहिए, फिर सिक्स हो जानी चाहिए, फिर फाइव हो जानी चाहिए, फिर फोर हो जानी चाहिए, फिर थ्री हो जानी चाहिए, सही है। अलिशबा अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं अपने कोड को एफिशिएंट बनाने के लिए। अभी तक बस ये चीज़ देखी है हमने कि अगर लास्ट एलिमेंट एक आउटर लूप चल जाता है तो मुझे एक स्वैप, इसको स्वैप करने की जरूरत तो नहीं है ना, ये तो एक करेक्ट पोजीशन में पहुंच गया है। तो अब मैं अपने इनर लूप की वैल्यूज जो नाइन तक रन हो रही थी अब उसको एट कर दूंगा, फिर सेवन कर दूंगा, फिर सिक्स कर दूंगा, फिर फाइव कर दूंगा। नहीं वैसे ये नहीं हो सकता जे माइनस वन, हम लोग बाउंड्रीज में बनाते हैं, सही है। तो अब हम करेंगे क्या, अब हम अपने इनर लूप्स को कम करते चले जाएंगे। तो मैं इसको rather than writing nine over here और फिक्स कर दूं उसको, मैं यहाँ पे एक वेरिएबल रख दूंगा जिसकी वैल्यू मैं चेंज करवाता जाऊंगा। सपोज करो ये एंड फॉर हो गया, एंड फॉर मतलब ये इनर लूप जो था वो एंड हो गया, यहाँ पे स्वैपिंग करवा लिया आपने, और एंड फॉर के बाद अब आपने यहाँ पे लिखना है boundary is equals to boundary minus one. ये चीज़ क्यों की है, जैसे ही सपोज करो ये नाइन टाइम्स आपका लूप चल गया, सही है, ये देखो जब ये नाइन टाइम्स लूप चल गया, मोहम्मद अली गौर से देखो, अब ये नाइन टाइम्स लूप चल गया तो इसका मतलब ये कि आखिरी वाली वैल्यू करेक्ट पोजीशन पे पहुंच गई। अब हम नीचे आएंगे, बाउंड्री की वैल्यू को एक कम कर देंगे तो नाइन से क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। ये वापस ऊपर जाएगा, वापस ऊपर जाने के बाद अब क्या होगा बेटा, नाइन टाइम्स नहीं ना, कम करना है ना मोहम्मद अली, इसको लूप के अंदर करोगे तो वो बार बार कम होता चला जाएगा ना महविश।
बाउंड्री लगाने की ज़रूरत है मोहम्मद अली, वरना तुम इसको कंट्रोल ही नहीं कर सकते। नहीं दाऊद, नहीं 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 लिख सकते हम इसको, क्योंकि हमने वापस से उसको इनिशियलाइज करना है। तो जाल एक्स्ट्रा स्वैप हो जाएगा ना, फ़ायदा ही नहीं उसका। दाऊद हमें बाउंड्री इस्तेमाल करना है। जाल क्लियर हुआ? मोहम्मद अली तुम्हें क्लियर हुआ? फ्लैग लूपिंग भी करेंगे, एक छोटी सी चीज़ से पहले ये करना ज़रूरी है। आउटसाइड the for loop आएगा। इनसाइड क्यों नहीं आएगा? क्योंकि हर लूप के अंदर वो minus one minus one minus one होता चला जाएगा ना, मसला हो जाएगा ना। क्लियर सर इनएफिशिएंट हो गए, फिर will it be correct sir boundary वाला कॉन्सेप्ट नहीं आया समझ। चलो अब अब रुक जाओ फिर। अब मैं इसको जब पूरा कोड कर लूँगा फिर समझाऊँगा मोहम्मद अली तुम्हें, बाकी क्यों रोक रहा है फिर। चलो एक तो कॉन्सेप्ट ये हो गया कि आपने करना क्या होता है, फॉर जे इनर लूप जो होता है उसका बाउंड्री से सेट करते हो और बाउंड्री की वैल्यू एक एक करके सब्ट्रैक्ट करते चले जाते हो जैसे जैसे आउटर लूप होते चले जाते हैं। सही है। अब मैं इसका पहले कोड लिख रहा हूँ, पहले हम इसका पूरा कोड लिखेंगे। कोड लिखने के बाद हम लोग कुछ चीज़ें जो है वो समझेंगे। लूप will decrease boundary, बेहतरीन दाऊद, बेहतरीन। मैं इसको पूरा कोड लिखकर दिखा रहा हूँ, फिर कोड को हम लोग जब ड्राई रन करेंगे उससे और चीज़ें आप लोगों को क्लियर होंगी कि कैसे कोड को रन करते हैं। सही है। देखो हम लोग इसके अंदर सबसे पहली चीज़ हमने देखा कि भाई हमारे पास कितने एलिमेंट्स थे, हमारे पास टेन एलिमेंट्स थे। तो जब टेन एलिमेंट्स थे तो उसके मुताबिक आपने अपनी बाउंड्री को इनिशियलाइज करवाना पड़ता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे अपनी बाउंड्री को इनिशियलाइज करवाया, बाउंड्री कितनी होनी चाहिए, नाइन। क्यों क्यों नाइन होनी चाहिए भाई? नाइन इसलिए होनी चाहिए क्योंकि आप उसमें जो इनर लूप होता है, इनर लूप के मुताबिक आप लोग रन करते हो। इनर लूप एक कम होता है तो बाउंड्री की वैल्यू भी एक कम होगी। सही, बाउंड्री की वैल्यू को मैंने इनिशियलाइज करवा दिया। अब इसमें जो हम लोग लूप इस्तेमाल करते हैं वो इस्तेमाल करते हैं रिपीट का, रिपीट। सही है। और रिपीट के अंदर हम लोग एक फ्लैग बनाते हैं which is known as no swaps. अभी मुझे कोई सवाल नहीं चाहिए, पहले पूरा कोड हो जाए, मैं कोड समझा दूं, नहीं समझ आए फिर सवाल आएंगे। अभी मैं समझा नहीं रहा, अभी मैं सिर्फ कोड कर रहा हूँ। सही है। बाउंड्री की वैल्यू सेट कर दी आपने, रिपीट का फंक्शन लगाया। रिपीट क्या कहता है कि बस कोड को चलाते जाओ, चलाते जाओ, चलाते जाओ, चलाते जाओ, जब तक आपकी कंडीशन ट्रू नहीं हो रही। जैसी कंडीशन ट्रू हो जाएगी आप लूप से बाहर निकल जाओगे। सही है। नो स्वैप्स का आपने जैसे ही लूप के अंदर आए हो, आउटर लूप का, ये रिपीट जो है ये आउटर लूप है आपका। सही है। तो no swaps is equal to true कर दिया आपने। नो स्वैप्स ट्रू करने के बाद अब हम लोगों ने यहाँ पे इनर लूप लगाना है। इनर लूप कैसे लगेगा सब गौर से देखें। For j is equal to one to boundary वन टू बाउंड्री और वहीं यहाँ पे वही सेम कॉन्सेप्ट आएगा जो आप लोग आ, कल किया था हम लोगों ने जो। If suppose करो एरे का नाम है student ID if student ID J is greater than student ID J plus one ये वही सेम कॉन्सेप्ट है जो कल डिस्कस किया हम लोगों ने। अगर ये कंडीशन ट्रू होती है then अगर ये कंडीशन ट्रू होती है, बिल्कुल महविश, बिल्कुल ऐसे ही है। Sir this is still one D बिल्कुल सऊद और क्या होगा? ये वन डायमेंशनल ही है ना। वन डायमेंशनल मतलब सिर्फ़ रोज की बात हो रही है ना। कोई कॉलम का कॉन्सेप्ट ही नहीं है इसमें रोज और कॉलम का। चलो भाई, आगे बढ़ते हैं। कंडीशन लगा दी कंडीशन लगाने के बाद आपने वही स्वैपिंग करनी है। अगर कंडीशन ट्रू होगी तो स्वैपिंग करेंगे। स्वैपिंग कैसे करते थे भाई? वही सेम कॉन्सेप्ट कि टेम्प का वेरिएबल बनाओ एक। सर वन टू नाइन क्यों नहीं लिखा? मैं समझाऊँगा मनीब टेंशन नहीं लो। वैसे अभी ऊपर समझाया लेकिन मैं फिर समझाऊँगा। Temp is equal to student I D J student I D J उसके बाद student I D J is equal to student I D J plus one sir अगर टू डी आर है तो सेम जैद उसकी बात करेंगे टू डी आर की बात करेंगे। J plus one is equal to student I D J and student I D J अच्छा यहाँ पे क्या आना चाहिए? Student I D oh my bad student I D J is equal to student I D J plus one जगह कम है। जे प्लस वन की वैल्यू जो है वो स्टूडेंट I D J में जाएगी। सर जे को इंडेक्स लिख सकते हैं? लिख सकते हो, लेकिन यहाँ पे फिर मसला आ जाएगा ना, बहुत ज़्यादा जगह घिर जाएगी रुकैया। लिख सकते हैं, उसका नाम का तो कोई मसला नहीं, नाम आप अपने से चूज़ कर लो। और student ID J plus one के अंदर वैल्यू चाहिए हमें। मोहम्मद अली कहाँ से वैल्यू लूँगा मैं student ID J plus one में? मोहम्मद अली कंबर। नहीं अली अदर इस तरीके से नहीं कर सकते, बताता हूँ। मोहम्मद अली कंबर भाई student ID J plus one में वैल्यू कहाँ से आएगी? बाउंड्री से सर, बहुत आला। बेटा, ये स्वैपिंग का कॉन्सेप्ट तो याद रखो मोहम्मद अली, कल की जो क्लास हुई थी। Student ID J plus one में वैल्यू कहाँ से आएगी?
हाँ तो बताओ ना, टेम से आएगी ना, बस ठीक है, टेम से आ गई, सही है। ये हो गया आपकी स्वैपिंग कंप्लीट। अब यहाँ पे हमने अपने फ्लैग को ऑपोजिट करना है कि अगर स्वैप हो जाता है ना तो इसका मतलब है कि भाई कोई ना कोई मसला है, कोई ना कोई मसला है, आपका एरे सॉर्टेड नहीं है, तो हम यहाँ पे कर देंगे no swaps is equals to false. अगर स्वैपिंग हो जाती है तो हम क्या कहेंगे, no swaps is equals to false. इसका मतलब क्या है कि आपके एरे के अंदर कोई ना कोई मसला है, इसको सही से सॉर्ट करो फिर से। एंड if, and if करने के बाद एंड फॉर, एंड फॉर करने के बाद क्या करना चाहिए, boundary is equals to boundary minus one. Sir no swap समझ नहीं आया तो मैंने समझाया भी नहीं अभी तक। बाउंड्री, अरे मैं समझा रहा हूँ, मैं समझा रहा हूँ, समझा रहा हूँ, टेंशन नहीं। बाउंड्री माइनस वन, नहीं बेटा, फ्लैग इस्तेमाल करेंगे हुज़ैफा। सर बाउंड्री क्या था, मैं सब समझाऊंगा, सब समझाऊंगा, सब समझाऊंगा, एक मिनट दो बस मुझे। अनटिल, आज बहुत सीरियस लग रहे हैं, हाँ नहीं कोई मसला नहीं। No swaps is equals to true. चलो भाई ये है कोड आपका जो कि आप लोगों को लिखना आना चाहिए। कोई डिफिकल्ट कोड नहीं है, इतना बड़ा कोड नहीं है, इतना मुश्किल कोड नहीं है, आसान कोड है। अगर ये सवाल आता भी है तो आप लोग इसको इजीली लिख सकते हो, कोई ऐसा मसला नहीं है। अगर दो दफ़ा प्रैक्टिस कर लो तो भी हो जाएगा, लेकिन इसके कॉन्सेप्ट को समझना ज़रूरी है ताकि आप लोग जो हो कॉन्सेप्ट को समझ सको रादर देन सिर्फ याद करने की बजाय। सही है, तो इसके कॉन्सेप्ट को ज़रा देखते हैं। अरे मेरे भाई दाऊद, रट्टा लगाने को किसी ने नहीं कहा है, इसको याद कर लो, इसको समझ लो, समझ के फिर याद कर लो, मसला नहीं मुझे, ठीक है। नहीं जयल, यहाँ पे जो सिनेरियो है ना, हम उस अप्रोच को फॉलो करते हैं, मैं उस अप्रोच को फॉलो करता हूँ जो अप्रोच एम एस वेरीफाइड हो, मतलब मार्क्स स्कीम वेरीफाइड हो। करने को क्या, करने को तो हम इसको वाइल लूप से भी कर सकते हैं, वो बात सही है तुम लोगों की, बिल्कुल बात सही है। और मैं तुम लोगों को सजेस्ट भी यही करता हूँ कि वाइल लूप इस्तेमाल किया करो in your problem solving skills में, सही है। लेकिन जब आपका कोई एक सर्टिफाइड कोड होता है ना, तो हम उसको दिखा सकते हैं कि भाई आपने ये चीज़ फॉलो की हुई है, तो हम आ, कुछ भी हो हमें मार्क्स दो उसके, सही है। Sir can we write until, नहीं नहीं नवीद ऐसे नहीं लिख सकते हम लोग, स्वैप्स को इस्तेमाल करते हैं, फ्लैग को इस्तेमाल करते हैं, मैं बात करता हूँ इसके बारे में। चलो भाई स्टार्ट करते हैं। सपोज करो, सपोज करो, सपोज करो, सपोज करो, सपोज करो मेरा ये एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है। पहली चीज़ देखते हैं, टू थ्री फाइव एट, हुज़ैफा फ्लैग को इस्तेमाल करते हैं, मैं सब डिस्कस करूंगा, टेंशन नहीं लो।
Ten twelve sixteen eighteen twenty. Sir repeat until का कॉन्सेप्ट थोड़ा भूल गया क्योंकि हाँ हाँ दाऊद मैं अभी एक्सप्लेन कर रहा हूँ, कुछ भी नहीं बताया है मैंने अभी तक, सब बताऊंगा, टेंशन नहीं लो। ट्वेंटी टू, चलो अब इसको देखो भाई, सब इसको देखें, इस एरे को देखें, क्या मेरा ये एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है? यस या नो? क्या मेरा ये एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है? जल्दी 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 सब जवाब दे मुझे। इस एरे को यहाँ ले आते हैं। अब तुम लोगों से सवाल, क्या ये मेरा एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है? जवाब आया बिल्कुल yes, it is already sorted. अच्छा अब जरा कोड को रन करते हैं, ड्राई रन करेंगे, सब चीज़ों को ड्राई रन करके देखेंगे कि अगर मेरा एरे ऑलरेडी सॉर्टेड होता है तो कितनी दफ़ा मेरा कोड चलेगा। वरना अगर मैं फॉर लूप के हवाले से बात करूं, फॉर तो पूरा चलेगा ना, कुछ भी हो जाए। लेकिन अब बात करते हैं रिपीट अंटिल और ये जो हमने सारी चीज़ें लगाई हुई हैं इसके मुताबिक अगर हम अपने कोड को चेक करना चाह रहे हैं तो कितनी दफ़ा कोड रन होगा अंटिल it gets confirmed कि ये एरे आपका ऑलरेडी सॉर्टेड है। ज़रा देखते हैं। बाउंड्री की वैल्यू हमने इनिशियली क्या रखी है? बाउंड्री की वैल्यू is nine. हमने रिपीट का लूप लगाया। रिपीट का लूप क्या होता है? रिपीट का लूप होता है कि बस वो उसमें कोई कंडीशन नहीं होती स्टार्टिंग के अंदर, प्री कंडीशन नहीं होता, इट इज़ पोस्ट कंडीशन, मतलब एक दफ़ा तो चलेगा ही चलेगा। सही है। रिपीट की क्या लॉजिक होती है? एक दफ़ा तो चलेगा ही चलेगा, ये पोस्ट कंडीशन होता है बिल्कुल। और इसकी क्या लॉजिक होती है कि जब तक कंडीशन ट्रू नहीं हो रही है, जैसे ही कंडीशन ट्रू होगी लूप से बाहर निकल जाओगे, जैसे ही कंडीशन ट्रू होगी लूप से बाहर निकल जाओगे। आप रिपीट के लूप में दाखिल हुए, आपने क्या किया, अपने फ्लैग को ऑपोजिट कर दिया, मतलब आपने अपने फ्लैग को पहले से ही ट्रू कर दिया, मतलब कंडीशन के मुताबिक कर दिया। कंडीशन के मुताबिक देखो no swaps is equal to true, मतलब सपोज करो क्या किया है मैंने, मैंने जैसे ही दाखिल हुआ हूं मैं, अरे मुतस्सिम अभी जो कोड हुआ है उसको देखते हैं, उसको समझते हैं, फिर बाद में तुम लोग अगर और ज़्यादा अपना दिमाग लगाना चाह रहे हो तो उसको देख लेंगे। सही है। और वाइल में जब कंडीशन फॉल्स होगी, बिल्कुल जब तक फॉल्स रहेगी कंडीशन लूप चलता जाएगा। सही है। अब यहाँ पे क्या, जैसे ही लूप आपकी सॉरी वाइल की कंडीशन ये होती है, जैसे ही कंडीशन फॉल्स होगी तो बाहर निकलेंगे। सही है। यहाँ पे क्या है, जब तक कंडीशन फॉल्स रहेगी लूप चलता रहेगा, जैसे ही कंडीशन ट्रू हुई आप लूप से बाहर। मैं ये एरो बना रहा हूँ, ये शो कर रहा है कि आप बाहर आ जाओगे जैसे ही कंडीशन ट्रू होगी। सही है। चलो हमने क्या किया, जैसे ही हम लोग रिपीट के अंदर आए हमने अपनी कंडीशन को अपने आ, अपने फ्लैग को अपनी कंडीशन के मुताबिक सेट कर दिया। मतलब क्या हुआ, जरा इसको देखेंगे आहिस्ता आहिस्ता। सपोज करो मैं no swaps is equal to true किया, no swaps is equal to true करने के बाद मैंने यहाँ पे क्या किया, ये कितनी दफ़ा चलना चाहिए, पहली दफ़ा चल रहा है, एक पहला आउटर लूप है, कितनी दफ़ा चलना चाहिए, नाइन टाइम्स चलना चाहिए। ज़रा रन करते हैं इसको। If student ID J, मतलब क्या टू थ्री से बड़ा है, कंडीशन फॉल्स हो गई, कंडीशन फॉल्स हो गई, सब साथ रहो मेरे, सब सब एक्टिव हो मेरे साथ, जल्दी से चैट पे एक्टिव हो, सब चैट पे एक्टिव हो जाएं। कंडीशन फॉल्स हो गई, बिल्कुल फॉल्स हो गई भाई। क्या हम इसके अंदर जाएंगे? नहीं जाएंगे। क्या हमारा फ्लैग वापस से फॉल्स होगा? नहीं होगा। सही है, आगे बढ़े। अब क्या हो गई जे की वैल्यू, जे की वैल्यू इज नाउ टू. सही है, तो अब थ्री और फाइव को कंपेयर करवाएंगे कि क्या थ्री और फाइव, थ्री फाइव से बड़ा होता है, कंडीशन फॉल्स हो गई।
थ्री कंडीशन फॉल्स हो गई, यस या नो? कंडीशन फॉल्स हो गई भाई, बेहतरीन। हम लोग अपने नो स्वैप्स को वापस से फॉल्स नहीं करेंगे। सब मेरे लूप्स को काउंट करते जाएं। इनर लूप कितनी दफा हो चुके हैं? दो दफा हो चुके हैं। अब थ्री हो गई भाई। थ्री का मतलब क्या है कि फाइव और एट को कंपेयर करवाओ। क्या फाइव एट से बड़ा है? कंडीशन फॉल्स हो गई, बेहतरीन। कंडीशन फॉल्स हो गई, इसका मतलब क्या है कि नो स्वैप्स अभी भी फॉल्स नहीं होगा। वापस से हमने अपनी कंडीशन को फॉल्स नहीं किया। आगे बढ़ो, एट और टेन को कंपेयर करवाओ। क्या एट और टेन, एट टेन से बड़ा नंबर है? नहीं है, कंडीशन फॉल्स हो गई, बेहतरीन। कंडीशन जैसे ही फॉल्स होती है आप अपने नो स्वैप्स को फॉल्स वापस से नहीं करवाओगे, बेहतरीन। टेन और ट्वेल्व को चेक करो, क्या टेन ट्वेल्व से बड़ा नंबर होता है? कंडीशन फॉल्स हो गई, आप लोग अपने नो स्वैप्स को फॉल्स वापस से नहीं करवाओगे, सही है। अब क्या हो गया भाई? अच्छा जी, अब आप लोगों ने क्या करना है यहाँ पे सिक्सटीन और एटीन को कंपेयर कर लेते हैं, थोड़ा सा तेज काम रखेंगे। सिक्सटीन और एटीन, ये भी कंडीशन फॉल्स हो गई, नो स्वैप्स का फॉल्स करवाएंगे? नहीं करवाएंगे। फिर उसके बाद एटीन और ट्वेंटी को चेक कर लो, क्या नो स्वैप्स का फॉल्स करवाएंगे? नहीं करवाएंगे। फिर उसके बाद ट्वेंटी और ट्वेंटी टू को चेक कर लो, आखिरी स्टेटमेंट को चेक करो, बाउंड्री तक पहुंच चुके हैं, नाइन तक पहुंच चुके हैं। अब बताओ twenty is greater than twenty two, condition false हो गई। क्या मेरा नो स्वैप्स फॉल्स हुआ? यस या नो? अभी तक सब चैट पे एक्टिव हो मेरे साथ। क्या मेरा नो स्वैप्स फॉल्स हुआ? नहीं, मेरा नो स्वैप्स फॉल्स नहीं हुआ। हम नीचे आए, बाउंड्री की वैल्यू को सब्ट्रैक्ट किया, बाउंड्री की वैल्यू क्या हो चुकी है अभी? बाउंड्री की value is now eight, boundary is equals to boundary minus one मतलब एट, सही है। क्या मेरा एरे ऑलरेडी सॉर्टेड था? बिल्कुल हाँ। तो अब हम क्या करेंगे, कंडीशन आके चेक करो, क्या मेरा नो स्वैप्स ट्रू हो चुका है? यस या नो? वो तो कभी फॉल्स ही नहीं हुआ, कभी फॉल्स ही नहीं हुआ, इनिशियली ही हमने उसको ट्रू कर दिया था। तो इसका मतलब क्या है, हमारा no swaps is equals to true हो चुका है, हम अपने लूप से बाहर आ चुके हैं। अब मुझे सब बताएंगे, सब चैट पर जवाब, सब सब चैट पे जवाब दो। वापस ऊपर नहीं जाएंगे ना, अब नो स्वैप्स ट्रू हो चुका है, हम वापस ऊपर नहीं जाएंगे। अब मुझे सब चैट पे जवाब दें, मुझे इनर लूप कितनी दफा चला है और मुझे पता चल गया कि मेरा एरे सॉर्टेड है। Inner loop, inner loop, inner loop, inner loop, inner loop की बात करूँ, मेरा इनर लूप कितनी दफा चला है कि मुझे पता चल गया कि मेरा एरे सॉर्टेड है। सिर्फ नाइन टाइम्स चला है ना, nine times, inner loop nine times चला है, इनर लूप नाइन टाइम्स, ये नाइन टाइम्स चला है, आउटर लूप एक दफा चला है, सही है। तो मुझे इजीली पता चल गया कि भाई आपका कभी ये कंडीशन फॉल्स हो ही नहीं, हो ही नहीं, तो इसका मतलब क्या मेरा एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है। चलो अब एक एग्जांपल ऐसी लेते हैं जिसमें आपके पास एक वैल्यू जो है, एक सॉर्ट की अभी हम लोगों का मसला आया हुआ है। सपोज करो यहाँ पे आपने कर दी वैल्यू ट्वेंटी टू और यहाँ पे वैल्यू कर दी ट्वेंटी। दाऊद एक मिनट, एक मिनट, एक, एक मिनट मुझे और रन करने दो उसको, फिर मैं बताता हूँ। माइनस वन होगा बाउंड्री, बाउंड्री एट हो जाएगी।
बाउंड्री एंड एंड फॉर से पहले क्यों नहीं की? क्योंकि वो बार बार माइनस वन माइनस वन होती रहती है ना रयान। जब एक पूरा आउटर लूप कंप्लीट हो जाएगा या नाइन टाइम्स पूरे कंप्लीट हो जाएँगे, फिर एक दफ़ा करना है। जब nine times inner loop complete होगा, फिर एक दफ़ा बाउंड्री को कम करेंगे, क्योंकि आखिरी वाली वैल्यू जो है वो जब जाके सही होगी, जब नाइन टाइम्स इनर लूप चलेगा। चलो अभी एक और दफ़ा देखते हैं, एक और दफ़ा देखते हैं। मोहम्मद अली, एक मिनट रुक जाओ। अभी एक और दफ़ा, दो तीन दफ़ा रन करने दो मुझे इस कोड को अलग अलग सिनेरियो से रन करने दो, फिर उसके बाद जो क्वेश्चन हो करवा लेंगे। सर टोटल एलिमेंट तो टेन है राइट तो बाउंड्री टेन नहीं होगी। नहीं अब्दुल मुजफ्फर, जो इनर लूप होता है, वो कितनी दफ़ा चलता है, ये बताओ। एक कम चलता है ना उससे? याद आ रहा है कुछ जो कल कौन सा पढ़ा था हमने? हाँ वन लेस तो बस वन टू बाउंड्री मतलब वन टू नाइन। सही है तो जरा इसको देखते हैं। अब एक और दफ़ा देखते हैं, क्या मेरा एरे अब सॉर्टेड है यस या नो? अभी ऑन बात करेंगे इसमें, अभी बात करेंगे। क्या मेरा एरे सॉर्टेड है? आखिरी वाली वैल्यू देखो 22 और 20 ये गलत हो गया भाई। अभी मेरा एरे सॉर्टेड नहीं है, सही है। चलो अब जरा देखते हैं। फिर वही सेम चीज़ होगी, नाइन टाइम्स इनर लूप चलेगा, नाइन टाइम इनर लूप चलेगा, सब चीज़ें चलती जाएँगी चलती जाएँगी चलती जाएँगी चलती जाएँगी, और एक वक्त आएगा जिसमें क्या होगा, अब आप लोगों का, हम लोगों का एक आ, बिल्कुल लास्ट टाइम जब चलेगा इनर लूप नाइन टाइम्स जब चलेगा, सारी कंडीशन फॉल्स होती जाएँगी, नो स्वैप्स कभी भी फॉल्स नहीं होगा, सही है। नाइन टाइम्स इनर लूप चल चुका था, अब ये नाइन्थ टाइम चल रहा था, मैंने कहा twenty two is greater than twenty, क्या कंडीशन ट्रू हो गई? यस या नो? कंडीशन ट्रू हो गई? मोहम्मद अली कंबर, क्या कंडीशन ट्रू हो गई? Twenty two is greater than ten, greater than twenty. Mohammad Ali बेहतरीन, कंडीशन ट्रू हो गई। जैसे कंडीशन ट्रू हुई, हमने क्या किया, स्वैपिंग करवाई। स्वैपिंग का मतलब क्या है कि ट्वेंटी को यहाँ ले आओ, ट्वेंटी टू को यहाँ ले जाओ। अच्छा, अगर तुम अब उसके बाद हमने क्या किया, नो स्वैप्स का फॉल्स कर दिया, सही है। अब क्या हो चुकी है वैल्यू नो स्वैप्स की? नो स्वैप्स की वैल्यू is now false. अब मुझे सब जवाब देंगे, क्या मेरा एरे सॉर्ट हो गया? तुम लोगों को दिख रहा है कि सॉर्ट हो गया, ऐसा ही है? तुम लोगों को दिख रहा है, तुम लोग को देखने से लग रहा है एरे सॉर्ट हो गया, लेकिन कंप्यूटर को कंफर्मेशन नहीं हुई है अभी तक, सही है। कंप्यूटर को अभी कंफर्मेशन नहीं हुई है। क्यों नहीं हुई? क्योंकि एक दफा भी अगर आपने स्वैप कर लिया ना, इसका मतलब है कि, कि पॉसिबिलिटी है कि उसमें कोई ना कोई मसला हो, सही है। जब भी अगर एक दफा भी स्वैप हो गया ना, नाइन टाइम्स के अंदर एक दफा भी स्वैप हो गया, इसका मतलब क्या है कि आपके जो एरे उसके अंदर पॉसिबिलिटी है कि हाँ भाई अभी भी मसला हो सकता है, सही है। अब उसके बाद क्या करेंगे, हम नीचे आएँगे, बाउंड्री की वैल्यू को एक सब्ट्रैक्ट करवाओ। बाउंड्री की वैल्यू क्या हो जाएगी अब? बाउंड्री की वैल्यू क्या हो जाएगी? एट हो जाएगी। Nine times inner loop complete हो गया था, फिर बाउंड्री की वैल्यू को मैंने कम करवाया, तो now the value of boundary is eight, eight हो गई। तो अब यहाँ पे क्या होगा, फॉर वन टू एट तक चलेगा, सही है। ऑल दो मेरा एरे सॉर्ट हो चुका है, लेकिन अभी तक कंप्यूटर को कंफर्मेशन नहीं हुई है। कंप्यूटर को कंफर्मेशन कब होगी? जब नाइन टाइम्स ये एट टाइम्स अब ये इनर लूप चलेगा और कभी भी कंडीशन ट्रू नहीं होगी, जब जाके उसको कंफर्मेशन मिलेगी। चलो अब जरा इसको रन करते हैं।
हाँ हाँ वैसे ही थोड़ा कॉम्प्लेक्स से भी करेंगे सब, रुक जाओ अभी एक मिनट रुक जाओ। सर फ्लैग फॉल्स ही नहीं रहेगा। नहीं ना, देखो अब सुनो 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 सुनो, हम लोग आए नीचे, कंडीशन चेक की हमने, हमने नीचे आके कंडीशन चेक की, भाई ये कंडीशन हमारी नो स्वैप्स जो था वो ट्रू नहीं था, यहाँ पे देखो फॉल्स हो गया था ना, यस या नो, यस या नो, यस या नो, यहाँ पे फॉल्स हो गया था। जैसे ही फॉल्स हुआ था हमने आके कंडीशन चेक की, नहीं भाई नो स्वैप्स मेरा ट्रू नहीं है, वापस ऊपर जाएंगे, वापस ऊपर कहाँ जाएंगे, यहाँ पे, यहाँ पे आएंगे हम लोग। यहाँ पे आने के बाद हम लोग अपने जैसे ही रिपीट के अंदर दाखिल होंगे, जैसे ही रिपीट के अंदर दाखिल होंगे नो स्वैप्स को वापस से ट्रू कर देंगे। जैसे ही रिपीट के अंदर दाखिल हो रहे हैं नो स्वैप्स को वापस से ट्रू कर दिया हमने, सही है, फिर से नो स्वैप्स वापस से ट्रू हो गया। अब उसके बाद देखो अब कितनी दफा चलेगा, फॉर वन टू एट तक, for J is equal to one two eight, one two eight तक चलेगा। वन टू एट तक मतलब वही सेम चीज, फिर एक टू और थ्री को चेक किया, क्या टू थ्री से बड़ा है, नहीं है भाई। क्या थ्री फाइव से बड़ा है, नहीं है भाई। फाइव एट से बड़ा है, नहीं है भाई। एट टेन से बड़ा है, नहीं है भाई। कभी भी नो स्वैप्स फॉल्स हो रहा है, नहीं भाई, बिल्कुल भी नहीं हो रहा। टेन ट्वेल्व से बड़ा है, नहीं है भाई। ट्वेल्व सिक्सटीन से बड़ा है, नहीं। सिक्सटीन एटीन से बड़ा है, नहीं। एटीन ट्वेंटी से बड़ा है, नहीं। ट्वेंटी ट्वेंटी टू से बड़ा है, नहीं। क्या कभी हम लोगों की कंडीशन ट्रू हुई? जवाब है नहीं, आपकी कंडीशन कभी भी ट्रू नहीं हुई, नो स्वैप्स वापस से फॉल्स नहीं हुआ। हम नीचे आए, नीचे आने के बाद अपनी कंडीशन को चेक किया, no swaps is equals to true, बिल्कुल अपने लूप से बाहर निकला। उसको कंफर्मेशन मिल गई कंप्यूटर को कि yes now the array is sorted. क्यों? क्योंकि अभी तक आप लोग अपनी इफ की कंडीशन के अंदर नहीं गए हो। एक मिनट डाउट, सही है। तो मुझे सब जवाब दें कि मुझे कितने लूप्स के बाद कंफर्मेशन मिल गई कि हाँ मेरा एरे सॉर्ट हो चुका है। पहले नाइन टाइम्स चला, अब कितनी दफा चला, एट टाइम्स। पहले नाइन टाइम्स चला था, अब एटीन, एट, एट टाइम्स चला है। तो पहले नाइन लूप्स इनर और आउटर एक दफ़ा, अब दूसरी दफ़ा इनर लूप जो है वो एट टाइम्स चला। क्यों? क्योंकि हमने उसकी वैल्यू को कम कर दिया था। मुझे ये वाला स्वैप कभी भी चेक करने की ज़रूरत नहीं है अब, सही है। तो सेवनटीन लूप्स के अंदर मुझे कंफर्मेशन मिल गई, लेकिन अगर यही सेम चीज़ फॉर लूप के अंदर होती तो नाइन्टी लूप्स के बाद मुझे कंफर्मेशन मिलती कि यस your array sorted. किसी को कोई प्रॉब्लम? किसी को कोई प्रॉब्लम? सर एक सर तो पूरे एरे सॉर्ट होने के बाद एक दफ़ा और चेक होता है। बिल्कुल अनस ऐसे ही है, जब तक उसे कंफर्मेशन नहीं मिल जाती, जब तक पूरे नाइन टाइम्स आपका या एट टाइम्स या सेवन टाइम्स कंप्लीटली आपकी एक दफ़ा भी कंडीशन फॉल्स ना हो, एक दफ़ा भी कंडीशन ट्रू ना हो, तो चल आपको कंफर्मेशन हो जाएगी कि यस your array sorted. बेटा दाऊद, बेटा मोहम्मद अली का तुम क्या उसके साथ रहते हो तुम? सर एक सवाल है, डायरेक्ट सवाल करो ना मेरे भाई। Sir if there are characters instead of numbers it doesn't matter Naveed, कोई फर्क नहीं पड़ता। सर तो पहले नाइन टाइम्स ही ट्रू हो गया था, नाइन टाइम्स ही ट्रू हो गया था ये वाला टेस्ट डेटा, राइट? बिल्कुल देखो अब्दुल्ला मुजफ्फर, देखो बिल्कुल नाइन टाइम्स जो है वो आपका कोड रन हुआ था, लेकिन एक स्वैप हुआ था ना, जब हम नाइन टाइम्स कर रहे थे तो एक, एक दफ़ा स्वैप हुआ था, आखिरी वाला स्वैप हुआ था अब्दुल्ला मुजफ्फर। जब हम नाइन टाइम्स पहली दफ़ा आउटर लूप चला रहे थे तो हमने एक दफ़ा तो स्वैप किया था ना, आखिरी वाली वैल्यूज में मसला आया था। यस या नो मुजफ्फर भाई?
अच्छा तुम लेट आए थे। देखो हमने एक स्वैप किया था जिसकी वजह से क्या हुआ था, नो स्वैप्स को फॉल्स कर दिया था हमने। तो जैसे ही नो स्वैप्स फॉल्स हो गया तो उसको आपका एक दफ़ा भी अगर स्वैप हो गया ना, एक दफ़ा भी स्वैप हो गया, नो स्वैप्स फॉल्स हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि उसमें अब डाउट आ गया हमें। डाउट क्या आ गया कि शायद हो सकता है एरे सॉर्ट हो गया, शायद ना हुआ हो। तो उसकी कंफर्मेशन के लिए क्या होगा, एट टाइम्स और चलेगा। तो जब तक ये कंडीशन फॉल्स रहेगी इफ़ वाली, तो फिर जाके कंफर्मेशन मिलेगी। नहीं हुज़ैफा नहीं होगा, डिपेंड करता है, वो एक्सट्रैक्शन करवा के करवाना चाहे लेफ्ट के साथ और राइट के साथ कर सकता है, वो डिपेंड करता है। Sir if in array there is an A C B Z. अच्छा भाई अब तुम लोगों की ये क्वेरी मैं क्लियर कर दूं कि भाई स्ट्रिंग कंपैरिजंस बिल्कुल होती हैं, ए बी सी डी ये जो है ये एक इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, सही है, ये एक इंक्रीजिंग ऑर्डर है। कैसे भाई, ए की मुझे एस की वैल्यू बताओ, सब सब बताओ, ए की एस की वैल्यू सिक्सटी फाइव, बी की एस की वैल्यू बताओ सिक्सटी सिक्स, सी की एस की वैल्यू बताओ सिक्सटी सेवन, डी की बताओ सिक्सटी एट। क्या ये एक असेंडिंग ऑर्डर है? बस बात ही खत्म, सही है। तो स्ट्रिंग कंपैरिजंस होती हैं, वो कैसे करता है उसको छोड़ दो। स्मॉल ए होता है नाइन्टी सेवन, I think so, जहाँ तक मेरी मेमोरी बता रही है। सर दाऊद का सवाल पहले, रुक जाओ एक मिनट, सब रुक जाओ। दाऊद का सवाल पहले। दाऊद बेटा एक सवाल एक दफ़ा बस लिखा करो, बार बार कॉपी पेस्ट नहीं। No sir, no swaps is equal to true, outer loop से बाहर नहीं होना चाहिए क्योंकि जब तक कंडीशन ट्रू होती है लूप नहीं चलता, और नो स्वैप्स ट्रू लूप के अंदर है तो लूप नहीं चलेगा ना। लूप चलेगा, रिपीट की लॉजिक ही होती है, वो एक दफ़ा चलेगा ही चलेगा दाऊद। तो जब एक दफ़ा चलेगा इसका मतलब क्या है कि वो अंदर आएगा, नो स्वैप्स को हमने ट्रू कर दिया, आखिर में जाके कंडीशन चेक करेंगे क्या नो स्वैप्स अभी भी ट्रू है। अगर अभी भी ट्रू है तो ऊपर चले जाओ और बाहर निकल जाओ लूप से। अगर फॉल्स हो गया फिर आप लोग क्या करोगे, आ, वापस ऊपर जाओगे। अगर ट्रू हो गया तो आप बाहर निकल जाओगे। नहीं नहीं शुजा, तुम लोगों ने कुछ नहीं करना, बस नॉर्मली करो। अगर इसमें नंबर्स हों या अल्फ़ाबेट्स हों उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपको, बस आपने कोड में यही करना है। अच्छा अब रुक जाओ भाई, अब मोहम्मद अली साहब का सवाल आने वाला है। बेटा मोहम्मद अली तुमने अभी तक सवाल किया है, ये बताओ, सवाल करो, सवाल करो direct. Sir no swaps equals to true loop से बाहर हो सकता है? नहीं नहीं, लूप से बाहर नहीं हो सकता है। इस चीज़ की बात करो, नहीं। क्यों? क्योंकि जैसे ही एक दफ़ा रिपीट वापस ऊपर आएंगे ना, जैसे ही हम रिपीट करके फिर वापस आए तो फिर से वो नो स्वैप्स को ट्रू कर देगा। अगर यहाँ पे देखो, यहाँ पे फॉल्स हो गया था ना नीचे, no swaps is equals to false हो गया था दाऊद, हम वापस ऊपर जाएंगे रिपीट के बाद फिर से उसको ट्रू कर देंगे। अगर तुम इसको बाहर बनाओगे तो नो स्वैप्स की वैल्यू हमेशा ही फॉल्स रहेगी। दाऊद ये समझ आई चीज़? अगर तुम इस नो स्वैप्स को, इस no swaps is equals to true को बाहर ले जाओगे तो वो कभी ट्रू होगी ही नहीं। एक दफ़ा फॉल्स होगी तो वो वापस से वो ट्रू होगी ही नहीं। बात समझ आई दाऊद?
इस वजह से हमने इसको इनसाइड the loop रखा है ताकि वो बार बार नो स्वैप्स को ट्रू करता रहे। मोहम्मद अली कमर, तुम्हारा सवाल अभी तक नहीं आया। सर कोई क्वेश्चन कब आएँगे? ये क्वेश्चन बस सेम टू सेम आता है। सर हाइड्रेशन में बिल्कुल रीसेट हो जाती है वैल्यू उसकी। सर मैं पूछ रहा था कि आप का आउटर लूप जब ख़त्म होगा तो आफ्टर नाइन टाइम्स भी वो चलेगा ना जब तक फॉल्स नहीं होता? बिल्कुल चलेगा, नाइन टाइम्स चलेगा ही चलेगा। जैसे ही उसने नो स्वैप्स को फॉल्स कर दिया, इसका मतलब है एक और रिपीट का लूप, आउटर लूप एक और दफ़ा, सही है, वापस से ट्रू किया, फिर अब एट टाइम्स चलेगा, एट टाइम्स चेक करो, सही है। सपोज करो एट टाइम्स के अंदर भी एक दफ़ा नो स्वैप्स फॉल्स हो गया, तो फिर कितनी दफ़ा चलेगा? सेवन टाइम्स चलने के बाद फिर कंफर्मेशन मिलेगी। वाइल के साथ नहीं लिखना है इसको, सिर्फ रिपीट अंटिल के साथ करना है। वाइल के साथ मसला ये आता है क्योंकि कंडीशन वो पहले चेक करता है, सही। मोहम्मद अली तुम्हें कोई इशू? बेहतरीन हो गया। मोहम्मद अली को क्लियर, मतलब बाकी सबको क्लियर हो गया, मतलब मैं अज्यूम कर सकता हूँ ये। अच्छा सर वाइल करके नहीं, वाइल से नहीं आना है दाऊद, वाइल से नहीं करना क्योंकि उसके बाद आपको फ्लैग लूपिंग के लिए बाहर भी बनाना पड़ेगा फिर अंदर भी बनाना पड़ेगा, इस वजह से। Sir is it the, sir ji is it the same case for count? Count नहीं समझ आया जायल मुझे। जितने एलिमेंट्स होते हैं उतनी बार चलता है आउटर लूप, बिल्कुल ऐसे ही होगा, डिपेंड करता है। अब जो है इस सिनेरियो में डिफरेंट है। Sir ji is it the same? Jayal मुझे अपना सवाल फिर से समझाओ। सर अगर काउंट को आ, एक लूप में इनिशियलाइज करते हैं, बिल्कुल हाँ सही, बिल्कुल ऐसे ही, वो फिर बार बार इनिशियलाइज होता जाएगा, बिल्कुल ऐसे ही। हाँ अगर इनसाइड द लूप करोगे तो इसका मतलब है कि वो बार बार इनिशियलाइज होता जाएगा। यहीं पे फ्लैग के साथ भी ये हो रहा है कि वो बार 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 रीसेट होता जाता है, no swaps is equals to no swaps is equals to इस तरीके। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। देन दूसरी दफ़ा बिल्कुल ऐसे ही है, बेहतरीन बेहतरीन, ठीक है। अच्छा अब एक मिनट सुकून से सब इस कोड को गौर से देखें। Let me stop for you guys, सुकून से बैठते हैं थोड़ी देर, चिल करते हैं। आ, ये लो ये लो ये लो ये लो, एक काम करो एक काम करो एक काम करो एक काम करो, जल्दी से सब कोई भी रफ पेपर उठा लो। मतलब काम पक्का होना ज़रूरी नहीं है लेकिन काम लिखना ज़रूरी है। सर जी जे की जगह कुछ और ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हो, यस you can. सब एक काम करें प्लीज़, जल्दी से कोई भी रैंडम पेपर उठाओ, जल्दी जल्दी प्लीज़, ये करना ज़रूरी है क्योंकि अभी कॉन्सेप्ट तुम लोगों के दिमाग में है, फ़ौरन से पक्के कॉन्सेप्ट हो जाएंगे अगर अभी कर लोगे तो, लेकिन ये करना ज़रूरी है। कोई भी रफ पेपर उठा के ले आओ जल्दी से, एक मिनट दे रहा हूँ, जल्दी से जाके ले आओ, जल्दी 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 जल्दी। जो बुर्गर्स हैं वो आईपैड लिया है अपना एप्पल पेंसिल के साथ। क्वेश्चन दे रहे हैं? नहीं नहीं नहीं, यही है।
क्वेश्चन कुछ भी नहीं दे रहा, बस इसी को सेम टू सेम करना है, सेम टू सेम परफॉर्म करना है। कोशिश करो बगैर देखे करो, कोशिश करो बगैर देखे करो। क्वेश्चन नहीं है बेटा हुजैफा, इसके क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, कुछ भी डिफरेंट नहीं होगा इसमें, कुछ भी फर्क नहीं आएगा, कुछ भी इतना सा भी फर्क नहीं आएगा। बस वो बोलेगा अगर हंड्रेड एलिमेंट्स बोलता हूँ, चलो मैं तुम लोग को एक छोटा सा डिफरेंट क्वेश्चन दे देता हूँ। हंड्रेड एलिमेंट्स हैं, इनको सॉर्ट करना है, एरे के अंदर हंड्रेड एलिमेंट्स हैं, उसको सॉर्ट करना है, ठीक है। चलो अब लिख लो कोड, बस इतना सा फर्क आएगा एरे के अंदर। सर जो डब्बे बने होते हैं जंप लिखा होता है, मुतस्सिम नहीं समझ आया मुझे क्वेश्चन देना। वेरिएबल्स भी ये यूज़ कर सकते हो वरना अप टू you. Boundary 99 हो जाएगा। बेहतरीन, मोहम्मद अली ने सही जवाब दे दिया, बस खत्म, बस छोड़ दो तुम लोग बाकी सब। नहीं नहीं दाऊद सेंसिबल रखना है। हुज़ैफा सवाल क्या था वैसे तुम्हारा, मुझे तो सवाल भी नहीं याद। क्वेश्चन अच्छा सर बबल सॉर्ट का एक अलग क्वेश्चन आएगा या is it included in problem solving? देखो पहले जो सवाल आते थे वो फिल इन the blanks के आते थे, अब बोलता है बबल सॉर्ट का कोड लिख कर दो, एफिशिएंट बबल सॉर्ट का कोड लिखो, तो ये पूरा लिखना होता है आपको एग्जैक्ट सेम टू सेम, मुफ्त के सात मार्क्स हैं, सात मार्क्स, सात आठ मार्क्स। अच्छा जितने वेरिएबल्स इसमें इस्तेमाल हुए हैं वो सब डिक्लेयर होंगे। Sir will we learn how to do it in two D? Yes we will, लेकिन टू डी में नहीं, टू डी में सॉर्टिंग नहीं होती, पहले ये चीज़ दिमाग में बिठा लो, टू डी में सॉर्ट नहीं होती, एक पर्टिकुलर रो को वो सॉर्ट करवाता है, सही है, इस चीज़ को दिमाग में बिठा लो कि टू डी में ये टू डी एरे को आप सॉर्ट कर ही नहीं सकते हो, सही है। आप लोग करोगे क्या नवीद बेटा, दिमाग इस्तेमाल कर सकते हैं ना इसमें। अब आप ये प्रॉब्लम सॉल्विंग है और पूरा सवाल सेम टू सेम है, पूरा सवाल सेम टू सेम है, यही सेम चीज़ करनी है। सर इस बाउंड्री या बिल्ट इन फंक्शन, बेटा बाउंड्री is a variable नहीं हुज़ैफा, क्या हो गया ये वेरिएबल नेम बनाया हमने। पूरा सवाल सेम टू सेम आएगा, कुछ भी डिफरेंट नहीं होगा। जल्दी से इस कोड को कर लो, दो मिनट और दे रहा हूँ आप लोगों को बस, बगैर देखे लिख लो तो क्या ही बात हो जाए। अच्छा जी, इसके बाद let's start the concept of my bad. हाँ देख लो अभी फ़िलहाल मैं जब तक आप लोगों के दूसरे नोट्स ओपन कर लूँ, आज जो पढ़ना है हमने स्ट्रक्चर चार्ट।
इस दफ़ा आप लोगों को अच्छे खासे काम मिलेंगे ऑन your holidays. जो चार दिन होंगे उसमें अच्छे खासे काम करने हैं आप लोगों ने। स्ट्रक्चर चार्ट के टॉपिकल पास पेपर्स भी करने हैं और मतलब सिम स्ट्रक्चर चार्ट के बाद I think you are left with flow charts. हाँ, फ्लो चार्ट्स आ जाएंगे, फ्लो चार्ट्स को देखना है इंशाअल्लाह। स्ट्रक्चर्ड इंग्लिश हो गया जी, सबका हो गया? हाँ आसान है, मैं मुझे तो ख़त्म करवाना है ना, मुझे क्या कर सकता हूँ इसमें मैं अब। नहीं नहीं व्हाट्सएप मत करो भाई, मेरा व्हाट्सएप अल्लाह बचाए मुझे उससे। ठीक है भाई, let's move on, let me just stop the recording and change the notes, एक सेकंड।